नमस्कार दोस्तों, job updates YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। टी I F R जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के एक सब्सटीट्यूटरी यूनिट है, यानी Tata Institute of Fundamental Research की तरफ से project junior engineer electrical, project scientific officer तथा प्रोजेक्ट इंजीनियर सिविल की वैकेंसी निकाली गई है। चलिए हम डिटेल में एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करके देख लेते हैं कि वैकेंसी में क्या क्या अपडेट्स दिया गया है। Tata Institute of Fundamental Research की तरफ से जारी किए गए प्रोजेक्ट इंजीनियर सिविल की एक वैकेंसी you are के लिए जारी की गई है, जहां पे आपको कंसोलिडेटेड पे eighty nine thousand nine hundred दिया जाएगा। साथ में नेक्स्ट वैकेंसी आपकी प्रोजेक्ट साइंस अफसर की एक वैकेंसी निकाली गई है, यहाँ पे कंसोलिडेटेड पे के रूप में eighty nine thousand nine hundred दिया जाएगा। साइंटिफिक ऑफिसर के दो पोस्ट निकाले गए हैं, जहां पे आपको सेम अमाउंट कंसोलिडेट के रूप में दिया जाएगा। नेक्स्ट है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए, यहाँ पे आपको कंसोलिडेटेड अमाउंट बाकियों की तुलना में कम दिया जा रहा है। प्रोजेक्ट इंजीनियर सिविल में मिनिमम तीन ईयर का एक्सपीरियंस के साथ B B tech pass out है तो अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी में प्रोजेक्ट साइंटिफिक ऑफिसर के लिए वन पोस्ट है, यहाँ पे भी आपके पास मास्टर डिग्री है या फिर full time engineering degree degree है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एसेंशियल स्किल में आपके पास good knowledge of hardware description language के बारे में पता होना चाहिए। यदि आपके पास skill of for signal processing, control engineering, telecommunication engineering का नॉलेज है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे प्रोजेक्ट साइंटिफिक अफसर के टू पोस्ट अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो जारी किए गए, वहाँ पे बी बी टेक रिक्वायरमेंट है मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स के साथ। डिजायरेबल यहाँ पे एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट है, यदि आपको एक्सपीरियंस है मिनिमम वन ईयर की तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की एक पोस्ट यहाँ पे जारी की गई है, यदि आप डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से मिनिमम साठ परसेंट के साथ पास आउट हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम दो ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। ऊपर दिए सारे दिए गए सारे post T I F R के कोलाबा मुंबई में पोस्टिंग की जाएगी सभी स्टूडेंट्स का जब इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं। Prescribed should be not exceeded on एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक आपको मिनिमम एज क्राइटेरिया पूरा करना है। फॉर्म ऑनलाइन के द्वारा अप्लाई किया जाएगा। सभी पोस्टों के लिए एज लिमिट मिनिमम अट्ठाईस साल रखा, मैक्सिमम अट्ठाईस साल रखा गया है। साथ में S C S T O B C candidate के लिए जो भी छूट होती है वो यहाँ पे एप्लीकेबल रहेगा। टी I F R का फॉर्म आपको बाईस अप्रैल से पहले अप्लाई कर देना है तथा इसी डेट के आसपास आपको इस एड्रेस पे अपने फिलअप किए गए फॉर्म को सेंड कर देना है। जो भी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए अप्लीकेबल हैं वो फॉर्म को जरूर अप्लाई करें। ऐसे ही जॉब्स का अपडेट्स पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और Notification पाने के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। वीडियो देखने के लिए सभी स्टूडेंट्स का धन्यवाद।